हेलो आज मैं आपको बताने जाने हो रहा हूं किस तरह से CPVC पाइप लाइन की फिटिंग की जाते हैं तो यह एक बातरूम है यहाँ पर मैंने CPVC फिटिंग किया है देख सकते हैं यहाँ पर यह सेप्टिक टैंक है और यहाँ मैंने CPVC 1 इनची और पाउंड इची pipeline की कनेक्शन किया है देख सकते हैं मैंने 1 इनची का टी लगा हूए हैं और यहाँ आज हम बाहर से कनेक्शन ले रहे इसका एक इनची का टी आपर मैंने और लगा दिया यहाँ पर लगने वाला है इंदियन साद हैसित और यह 1X10 का T लगा है यहाँ पर इसका tap है यह और यह wall फ़ोष यहाँ से एक इનची मैंने forward किया है यहाँ और यहाँ पर यहाँ पर मैंने socket लगा कर यहाँ boost लगा दिया है पाउंड बाइ एक का यहाँ पर मैंने T लगा दिया है और यह concealed dealt देख सकते हो उपर गया है और उपर मैंने उपर के डारेक्शन में यह कंसिल वाल लगा है देख सकते हो आप आयरो यहाँ पर और यह मैंने साड़े छे पुट की हैट पर मैंने यह शावर लिया है और यह 30 31, 32 पर यहां रखा है और यहां से 나서 एक गॉंट लिए है टी मारकर दो वो दो आए और यह वाच बेसिंग के लिए मैंने आप पर पॉझ लिया है, देख सकते हैं कि यह ₹ müssen लेट चे साथ इंची ऊपने वाला है, टॉइलƉलइट। इसी वज़े से यह उपर दीक रहोगा, पूञ आपको शय layers यहां से मैंने अल्बो दिया है और यह यहां पर मैंने और एक टी लगाया है और बाहर भी और पाउंट जाने वाला है इसकी वज़े से यहां पर पाउंट दिया है यहां पर मैंने बुच भी लगाया है पाउंट बाएक का और यह मैंने आगे यहां पर बढ़ाया है तो ये नीचे वाला पाइंट हमारा टैंक का पाइंट है आउटलेट का यहाँ पर मैंने 45 दिया है दो ताकि प्रेशर डाउन ना हो इसलिए इसके उस तरफ कीचन है और ये कीचन के दो पाइंट है ये एक डायरेक्ट पाइंट है ये मोटर का इसको मैंने पाउनिंची रखा है और बाहर निकाल दिया है देख सकते हो आप यहां से यहां से बाहर निकाल दिया है मैंने देख सकते हो अभी ये बाहर से इस पाउनिंची और एक इंची मैंने यहां पर निकाल है ये एक इंची हमारा टैंक का आउटलेट है और ये पाउनिंची हमारा मोटर को कनेक्शन जाने वाले यहाँ पर मोटर का कनेक्शन होगा अभी फिला लेले फर जरी काटना बागी है तंग की ऊपर लगेगी यहाँ बनारा मोटर का कनेक्शन लगेगा तो यहां से मैं आगे बढ़ाया यहाँ पर और एक पॉंट दिया है हमने एक बाई-पॉंट गट्टी लगार कर यहां पर हमने एक पॉंट लिया है टाइप के लिए क्योंकि कस्टमर को यहां पर टाइप चाहिए दा और यहां पर हमने आगे बढ़ाया है यहां पर भी हमने एक पॉंट कटी लिया है यहां पर भी एक पॉंट चाहिए दा इनको और यहां पर हमने 45 लगा गया पर नीचे से पॉइंट लेया है जो कि स्ठेर है या पर इसलिए हमने निच्छे पॉइंट लेगे इंग है और यह आगे अभी काम होना बागी है इसलिए आप रोग दिया गए है देख सकते यह स्टेर के निचे जैमने यह पॉंट ले आए और यह पॉंट हमें इस तरफ लेना है आप जो धरी काटी गई है इस तरफ देख सकते हैं इस तरफ है हमें पॉंट लेना अगर यह वीडियो आपको अच्छे लगे तो लाइक किया शेयर और सब्सक्राइब करें इसका नेक्स्ट पर में बाद नो बालंगा